दोस्तों आज की इस वीडियो को हम बात करने वाले Kalighat women versus MSC women के बीच होने वाले आज के दूसरे बाईजूस बंगाल मैच के बारे में एक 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 प्ले का पूरा पूरा एनालिसिस बताऊंगा। कौन किस नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आने वाली है, कौन कितने ओवर बॉलिंग करके देने वाली है, इस मैच का आपको लिए पिच रिपोर्ट क्या होगा, प्लेइंग इलेवन क्या होगा, प्लेयर्स बैटल क्या होगा, नए प्लेयर्स है नई टीम आने वाली है, तो एनालिसिस जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। अगर आप अपने एक रुपया भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, आपको जीएल में कैसे रोटेशन करने होंगे, स्मॉल लीग में आप कैसे परफेक्ट टीम बना सकते हो, कौन सी टीम में जीत सकती है, सभी चीज़ों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। बस अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए आए हो, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। आपके लिए फ्री का लाल बटन, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलना। उसके अलावा अगर आपको टॉस हो जाने का, लाइनअप पास जाने का, तो हमारी खुद की फाइनल टीम चाहिए हो, जिस भी टीम से मैं खुद इस मैच के अंदर पैसे लगाऊंगा ना, वही टीम आखिरी के पाँच मिनट में मैं अपने टेलीग्राम सर को आपको फ्री में फाइनल टीम शेयर कर दूंगा। तो करना कुछ भी नहीं, टेलीग्राम सर का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से ज्वाइन कर लेना। वहीं पे मैं अपनी खुद की फाइनल टीम शेयर कर दूंगा, आप उस टीम से खेल सकते हो। का सबसे पहले बात कर लेते हैं इस मैच के पिच रिपोर्ट के बारे में। जो मैच होने वाला है ना, ये आपको वेस्ट बंगाल के स्टेडियम के ऊपर देखने को मिलने वाला है। यहाँ पे आपको आखिरी के पांच मैचेस में आखिरी के पांच मैचेस में आपको निन्यानवे रन, निन्यानवे रन के करीब का एवरेज स्कोर देखने को मिला हुआ है। पहला मैच जो रहा है वहाँ पे आपने देख लिया होगा, काफ़ी ज़्यादा लो स्कोरिंग गेम हो रहा है। शुरुआती पाँच ओवर में पंद्रह रन भी नहीं बन पा रहे हैं ठीक से, तो वुमेन्स का मैच है बहुत ज़्यादा लो स्कोरिंग गेम होने वाला है। आपको बॉलर्स के ऊपर अच्छा खासा फोकस करके चलना होगा। बात करें एक एक प्लेयर के एनालिसिस पे, तो सबसे नंबर वन चॉइस अंकिता चक्रवर्ती, जो कि इस समय कालीघाट की टीम को से कैपेसिटी कर रही है। बल्लेबाजी में कई बार ओपनिंग कर लेती है, कई बार फोर पे आ जाती है। आखिरी सीजन जो गया था ना, आखिरी जो सीजन गया था उसमें से तीन मैचेस में उसमें ओपनिंग करने आई थी, बाकी ये बचे हुए सभी मैचेस में बल्लेबाजी में फोर पे आई थी। तो इसने जो आखिरी के नौ मैचेस, सॉरी आखिरी जो सेवन मैचेस खेल रखा है ना, वहाँ पे एक सौ बत्तीस रन बना करके आ रही है, यानी कि आपको बीस के करीब रन हर मैच में बना करके दे सकती है। ऐसा विकेट कीपर खेल रही है, आपको कैचेस पकड़ के भी देने वाली है, तो एडवांटेज आपको देखने को मिलने वाला है। आगे बात करेंगे, देखो सबसे पहले एमएससी की टीम ने आखिरी की जो अपने पांच मैचेस खेले हैं ना, पांच के पांचों मैचेस जीत कर कर दिया। भले ही आखिरी सीजन में टीम अलग थी, प्लेयर्स अलग थे, लेकिन जो मतलब कॉम्बिनेशन कोच वगैरह थे वो सब सेम थे, तो प्लेयर्स चेंज हुए, टीम नहीं चेंज हुई है। तो मैं आपको कहूँगा एमएससी की टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा है। कालीघाट की टीम ने आखिरी के जो पांच मैचेस खेले उसमें से दो मैचेस जीत करके आ रही है, बाकी के बच्चे हुए तीनों मैचेस हार करके आ रही है। मैं आपको यही कहूँगा कहीं ना कहीं आपको एमएससी के प्लेयर्स को ज़्यादा फोकस करके टीम बनाने की कोशिश करना चाहिए। एमएससी के विकेट कीपर आपको देखने को मिलेगी दी पॉल, जो कि बल्लेबाजी में भी ओपनिंग करने आएगी और ऐसा विकेट कीपर खेल रही है, आखिरी के नौ मैचेस में एक सौ इक्यासी रन बना करके आ रही है। तो प्लेयर बहुत शानदार है। अगर आपको लग रहा है कि ऐसा विकेट कीपर है, इसको दो कैच या फिर रन आउट वगैरह कुछ मिल जाएगा और वहां से इसको बीस पच्चीस पॉइंट्स मिल जाएगा, तो हो सकता है कि अंकिता चक्रवर्ती से ज़्यादा पॉइंट्स दीप पॉल दिला करके आपको चले जाए, यानी कि दीप पॉल भी आपके लिए काफ़ी शानदार ऑप्शन है जो कि आपको चालीस के करीब पॉइंट्स दिला करके जा सकती है। बात करें अपने बल्लेबाजी ऑप्शन में, तो यहाँ से नंबर वन चॉइस रहेगी ए बर्मन, जिसने आखिरी की जो अपने छह मैचेस खेल रखे हैं वहाँ पे बल्लेबाजी से सत्तानवे रन बना करके आ रही है, प्लस बॉलिंग से भी छह मैचेस के अंदर इसको तीन विकेट मिले हुए हैं, तो बॉलिंग से भी बॉलिंग कर सकती है, बल्लेबाजी से भी रन बना के दे सकती है।
मैं आपको कहूँगा ऐसा ऑलराउंडर आपके लिए बहुत जरूरी प्लेयर रहेगी, बल्लेबाजी में भी आपको तीसरे पे दिख जाएगी। उसका दीपा दास को लेकर के चलूंगा जो कि बल्लेबाजी में मैक्सिमम टाइम ओपनिंग करेगी एमएससी की टीम को, और एक ऐसी प्लेयर है ना जो कि हर मैच आपको रन बना के देगी। आखिरी के जो इसने नौ मैचेस खेल रखे हैं वहाँ पे करीब करीब इसने दो सौ अट्ठाईस के करीब रन बना करके दिया हुआ, यानी कि करीब करीब आपको पच्चीस के एवरेज से रन बना करके दे रही है। तो प्लेयर काफ़ी ज़्यादा शानदार है। आखिरी जो इसने पाँच मैचेस खेल रखे हैं उससे दो मैचेस में इसने पैंतीस से ज़्यादा रन बना करके दिया हुआ है, यानी कि फॉर्म में भी है तो लेकर के जरूर चलूंगा। इसके बाद देखो कोई अच्छी प्लेयर है ही नहीं बल्लेबाजी ऑप्शन है। एस करवाकर बल्लेबाजी में बहुत नीचे आएगी, बॉलिंग करने का मौका मिलेगा नहीं। पी चक्रवर्ती की बात करो, इसका रिकॉर्ड थोड़ा सा सही है लेकिन वो भी क्लब के लिए। इससे पहले इसने कोई भी नॉन डोमेस्टिक लेवल के बाद बाईजूस के लिए कोई मैचेस नहीं खेल रखे हैं, नई प्लेयर आई है। मैं ऐसे महानता को लेकर के चलूंगा जिसने बल्लेबाजी से भी कोई बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, बॉलिंग भी ज़्यादा मिलता नहीं है, तो प्लेयर उतनी शानदार नहीं है, लेकिन मजबूरी में लेकर के चल रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं इसका नाम है, बाईजूस में मैचेस खेल रखी है, तो हो सकता है अपने एक्सपीरियंस का यहाँ पे फायदा उठा ले। आखिरी के नौ मैचेस में इसने सिर्फ और सिर्फ आपने देखा हुआ है जहाँ पे सेवेंटी वन रन बना करके आ रही है। वहीं अगर बात करें अपने ऑलराउंडिंग ऑप्शन तो नंबर वन चॉइस आपको रहेगी जी सुल्ताना, जो कि इस समय एमएससी की टीम को से कैपेसिटी कर रही है। बल्लेबाजी में आपको पांचवें छठे नंबर करीब नजर आएगी, प्लस आपको चार ओवर बॉलिंग पूरा करके देने वाली है, यानी कि ऐसा बॉलिंग ऑलराउंडर खेलेगी, ऐसा बॉलिंग ऑलराउंडर यानी कि मेनली जो है ना बॉलर है। बल्लेबाजी से आप दस पंद्रह रन से ज़्यादा की उम्मीदें मत करना, लेकिन ऐसा बॉलर रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। आखिरी जो इसने पाँच मैचेस खेला है वहाँ पर इसको तीन विकेट मिला हुआ है और बल्लेबाजी में भी आखिरी के पाँच मैचेस में इसने बारह रन बना करके दिया हुआ है। और वहीं अगर आप रिसेंटली फॉर्म देखोगे आखिरी के ग्यारह मैचेस में इसको बारह विकेट भी मिला हुआ है, प्लस मैं पूरे मैचेस की बात कर रहा हूँ, ग्यारह मैचेस में बारह विकेट भी मिला हुआ है, प्लस ग्यारह मैचेस के अंदर लगभग लगभग दो सौ चालीस के करीब रन बना करके भी आ रही है, यानी कि नॉन डोमेस्टिक लेवल के बाद बाईजूस के लिए उतनी अच्छी बल्लेबाजी करके नहीं दी है, लेकिन जो बीस ओवर के मैचेस खेल रही है ना लिस्ट में वहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस करके दे रही है। उसके बाद ऐसे जे रॉय को भी लेकर के चलूँगा, जुम्पा रॉय जो इसने बीस ओवर के मैचेस खेले ना, दो तरीके के रिकॉर्ड की बात कर रहा हूँ, जो इसने बीस ओवर के आखिरी के मैचेस खेले हैं वहाँ पे इसको ग्यारह मैच चौदह विकेट भी मिले हुआ है और ग्यारह मैच के अंदर इसने करीब करीब दो सौ पचास के करीब रन भी बनाए। लेकिन जो इसने बाईजूस के लिए मैचेस खेल रखे हैं आखिरी के पाँच, वहाँ पे इसको बॉलिंग से एक ही विकेट मिला हुआ है आखिरी के पांच मैचेस में, और रन्स भी इसने कोई ज़्यादा खास बना के नहीं दिया हुआ है, फिफ्टी टू रन के करीब पांच मैचेस में बना करके आई है। यानी कि बाईजूस के आखिरी के पांच मैचेस में जो कि फरवरी में हुए थे इसी साल के शुरुआत में सीजन, वहाँ पर उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन रिसेंटली फॉर्म जहाँ पे खेल करके आ रही है वहाँ पे अच्छा करके आ रही है। उम्मीद है दोस्तों एक का ये जो मैं आपको एनालिसिस बता रहा हूँ ना, ये एक इनिशियल एनालिसिस है जो कि टॉस होने से पहले की टीम है। टॉस होने का लाइनअप आने का कई बार कई चेंजेस हो जाते हैं, तो उसके बाद जो भी हमारी खुद की फाइनल टीम हो वो मैं इसी तरीके से स्क्रीनशॉट के जरिए आखिरी के पाँच मिनट में अपने टेलीग्राम सर को आपको फ्री में फाइनल टीम से कर दूंगा, जिस टीम से आप भी खेल सकते हो। करना आपको कुछ भी नहीं है, आप जिस भी वीडियो को देख रहे हो उसके टाइटल को आप क्लिक करोगे या फिर आप टच करोगे तो सीधे सीधे आप डिस्क्रिप्शन में पहुंच जाओगे। सबसे ऊपर आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा, इस लिंक पर क्लिक करके आप अभी के अभी हमारे टेलीग्राम सर को फ्री में ज्वाइन हो सकते हो। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट सेक्शन में जाना, सबसे पहला जो आपको कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें भी आपको हमारे टेलीग्राम सर का लिंक देखने को मिल जाएगा, तो ज्वाइन जरूर कर लेना। टेलीग्राम सर को ज्वाइन होना आपके लिए फ्री भी रहने वाला, आसान भी और एकदम जरूरी भी है, क्योंकि यहीं पे मैं अपनी फाइनल टीम शेयर करूंगा। याद रखना मैं कोई भगवान नहीं हूँ, कोशिश कर रहा हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा आपको विनिंग कराने में मदद कर पाऊँ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मैचेस मैं भी जीत पाऊँ और वहाँ पर एनालिसिस भी मुझे मिलता रहे। यहाँ से जे रॉय को भी लेकर के चलूँगा, उसका पी वखारिया पी वखारिया ने जो आखिरी के छः मैचेस खेल रखे हैं ना, वहाँ पे इसको बॉलिंग से सिर्फ बाईजूस के मैचेस की मैं बात करूँ, एक ही विकेट मिला हुआ है। बल्लेबाजी में भी छः मैचेस के अंदर सिर्फ और सिर्फ सेवेंटी थ्री रन के करीब रन बना करके आ रही है। लेकिन लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, जिसने हाल ही में बीस ओवर के मैचेस खेल रखना वहाँ पे इसका परफॉर्मेंस अच्छा है, तो ऐसा ऑलराउंडर लेकर के चल रहा हूँ। तीन ओवर के करीब बॉलिंग भी करके देने वाली है और बल्लेबाजी में भी आपको लगा हुआ सिक्स नंबर करीब नजर आ जाएगी। उसके बाद यहाँ से पी मंदाल को लेकर के चलूंगा, आखिरी के पांच मैचेस में से एक मैच ऐसा गया हुआ है जहाँ पे इसने बल्लेबाजी से फोर्टी फोर रन की पारी खेल करके दिया हुआ है। बाकी के बचे हुए चारों मैचेस में प्लेयर्स से पॉइंट बल्लेबाजी से दिला करके गई हुई है। और वहीं बॉलिंग की बात करो तो आखिरी के जो इसने नौ मैचेस खेल रखा है ना, वहाँ पे इसको बॉलिंग से पाँच विकेट मिला हुआ है, प्लस बल्लेबाजी में भी इसने एक सौ बारह रन के करीब रन बना करके आई हुई है। उसके बाद यहाँ से बात करें अपने बॉलिंग ऑप्शन, यहाँ से देखो ऑलराउंडर्स में इसके अलावा कोई भी अच्छी प्लेयर नहीं, ये दोनों में से कोई शायद खेले ही ना, मुझे लगता है कि प्लेइंग इलेवन में रखना ही नहीं चाहिए। बल्लेबाजी ऑप्शन है, इसके अलावा मुझे लगता है सिर्फ एक ही प्लेयर खेल सकती है यहाँ से, जिसका नाम आपको देखने को मिल सकता है। देखो खेलने का तो आप यहाँ से पी चौधरी भी खेल सकती है, यहाँ से एस करवाकर भी खेल सकती है, क्योंकि नई प्लेयर्स है तो मौका तो मिलेगा ही। बाकी मुझे लगता है कि बी दास को प्लेइंग इलेवन में खिलाना चाहिए। यहाँ से दी पॉल जरूर खेलेगी और उसके बाद मुझे लगता है कि एस एस विश्वास भी आपको ऐसा विकेट कीपर खेलते हुए नजर आ सकते हैं, लेकिन बल्लेबाजी ही आपको करके देगी, क्योंकि इसका भी रिकॉर्ड आपको प्लेयर्स से पॉइंट दिलाने वाला पर नजर आया हुआ है, तो ये भी आपको प्लेइंग इलेवन में दिख जाएगी। तो मुझे लगता है ये पाँच जो है ना, ये पांच जो है ना, इनमें से तीन तो खेलेंगे ही खेलेंगे, ये पांच में से तीन तो खेलेंगे ही खेलेंगे, बचे हुए इन दोनों से शायद कोई एक खेल ले, वरना फिर चांसेस थोड़े कम है। बात करें बॉलिंग ऑप्शन है तो यहाँ से आपके लिए एम घोष हो गए, आखिरी के छह मैचेस में इसको बॉलिंग से तीन विकेट मिला हुआ है। उसके बाद एस ईसक नई प्लेयर है, यंग प्लेयर है, अगर आपको लग रहा है कि चार ओवर बॉलिंग पूरा करेगी तो डोमेस्टिक लेवल के ऊपर बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रही है, तो अगर ये मुझे लगता है प्लेइंग इलेवन में खेलेगी और चार ओवर बॉलिंग पूरा करेगी, लेकर के जरूर चलूंगा। एम रॉय और एन मंदाल को लेकर के चलो, जो कि अपनी अपनी टीम के मेन बॉलर्स है, दोनों चार चार ओवर बॉलिंग पूरा करेंगे। दोनों ने रिसेंटली मैचेस का काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आई हुई है। इसके बाद देखो आर मैती का रिकॉर्ड बिल्कुल अच्छा नहीं है। ऐसे पेज की बात करो तो इसका आखिरी के छः मैचेस में सिर्फ दो ही विकेट मिला हुआ है, लेकिन प्लेयर अच्छी है। प्रिया पांडे ने जो डोमेस्टिक लेवल को मैचेस खेल रखा है वहाँ पे काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आई है, आठ मैचेस में इसको ग्यारह विकेट मिला हुआ है। तो यहाँ पे देखने वाली बात है कि यहाँ पे कैसा परफॉर्मेंस करके दे पाएगी। बाकी जो क्लब के लिए मैचेस खेला वहाँ पे अच्छा परफॉर्मेंस करके आई हुई है। बात करें अपने KAC के बारे में, जो कि एक स्मॉल लीग टीम के लिए बहुत जरूरी है। मैं किसको बनाऊंगा उससे पहले देखो, मैं अपने पूरे पैसे जो है ना इस मैच के अंदर इलेवन चैलेंजर्स पे लगाने वाला हूँ। रीजन यहाँ पे आपको फैंटेसी के जितने भी एप्लीकेशन है सबसे ज़्यादा आपको लोअर फीस वाले इलेवन चैलेंजर्स पे ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर मेरे कहने पर सही हुआ अपने हज़ार रुपये लगा करके देखो, बिना हारी आपके सौ रुपये बचा लोगे सिर्फ सिर्फ फैंटेसी फीस के रुपये इलेवन चैलेंजर्स पे। दस हज़ार रुपये लगाओगे तो बिना हारी आपके एक हज़ार रुपये बचा लोगे सिर्फ सिर्फ फैंटेसी फीस के रुपये। उसके ऊपर से आपको चार से पंद्रह परसेंट की जो बोनस भी पैसे को यूज़ करने को मिलेगा। इलेवन चैलेंजेस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जो अभी कभी वहाँ से डाउनलोड करके आप मेरे साथ खेलना शुरू कर सकते हो। मैं भी इस मैच के अंदर अपने पूरे पैसे जो है ना इलेवन चैलेंजेस पे लगाने वाला हूँ, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा यहीं पे खेला आपके जीतने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। मैं भी मैं क्या प्ले करके चलने वाला हूँ जी सुल्ताना को वीसी लेकर के सोच रहा हूँ कि यहाँ से बर्मन को ले लूँ। बाकी इसके अलावा आपके लिए और भी अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ से जे रॉय को लेकर के चल सकते हो, उसके बाद पी मंदाल को। ज़्यादा अच्छे ऑप्शन मुझे लगता है कि आपके लिए जे रॉय ही रहने वाली है। उम्मीद है दोस्तों एक प्ले का पूरा एनालिसिस बता दिया। वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो और जाने का लाइन पास जाने का हमारी खुद की फाइनल टीम से हो टेलीग्राम से को ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स सबसे ऊपर पिन किया हुआ देखने को मिल जाएगा। ना मिले तो आप सीधे सीधे कमेंट करके पूछ लेना, उसका भी आपको रिप्लाई मिल जाएगा, यानी कि आपके पास लिंक भेज दूंगा। लेकिन हाँ, टेलीग्राम सर को ज्वाइन जरूर हो जाना, क्योंकि वहीं पे मैं अपनी फाइनल जो भी अपडेट होगा मिल जाएगा।